नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PriyankaKmckit में। आज हम बनाएंगे chana daal Tadka, जो कि ढाबे जैसा स्वाद हम घर पे बनाकर तैयार करेंगे और बहुत ही बेसिक सा मसाले का हम यूज करेंगे जो कि आपके घर पे अवेलेबल है। और टेस्ट इतना स्वादिष्ट कि आप सप्ताह में एक से दो बार तो ज़रूरी से बनाएंगे। चलिए तो टेस्टी रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने गैस पर कुकर को रख दिया है। कुकर हमारा गर्म हो गया है और इसमें हम दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को गर्म होने देंगे और इसमें हम दो तेज़पत्ता डाल देंगे और फिर हम आधी छोटी चम्मच जीरा डाल दें और इसे चटकने देंगे। देखिए जीरा हमारा चटक गया है। अब इसमें दो हरा मिर्च डाल देंगे और फिर हम इसमें दो बड़े साइज़ के बारीक काट कर प्याज को डाल दें और इससे ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और देखिए प्याज को ब्राउन होने देंगे। प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर को हमने बारीक काट कर डाला है और मसालों में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़े चम्मच हम लहसुन का पेस्ट डालेंगे। बहुत ही कम मसालों का यूज किया है और स्वाद अनुसार नमक डाल दें। सारे मसाले को हम मिक्स कर देंगे और इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। टमाटर को पकने देंगे। इसे ढककर इसलिए पकाते हैं कि टमाटर हमारा पक जाएगा। देखिए टमाटर हमारा गल चुका है और इस मसाले को हम फिर से मिक्स कर लेंगे। हमने चना दाल लिया है जो कि रात में भिगो दिया था और एक कटोरी हमने चना दाल लिया है। फिर इसे हम मसालों में डाल देंगे। इसे डालकर अच्छे से मसालों में हम मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही आसान रेसिपी है दोस्तों, एक बार तो ज़रूर ट्राई करो। फिर इसे हम ढककर पाँच मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। पाँच मिनट हमारा हो गया है। देखिए नीचे से मसाला हमारा लगने लगा है और फिर इसे हम चला लेंगे। अब इसमें हम पानी का यूज करेंगे। जिस कटोरी से हमने चना दाल लिया था उसी कटोरी से हमने ढाई कटोरी पानी का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हमने एवरेस्ट का गरम मसाला डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हमने गरम मसाला का यूज किया है और फिर इसे हम मिक्स कर देंगे। अब ढक्कन को हमने लगा दिया है और इसमें हम सीटी आने देंगे। कम से कम हम सात सीटी आने दें इसमें। देखिए सीटी हमारा निकल गया है, गैस ऑफ है और इसका प्रेशर निकल चुका है। अब हमने इसे खोल लिया।
देखिए कितना अच्छा हमारा chana daal Tadka बनकर रेडी है। फिर इस पर हम धनिया पत्ता थोड़ा सा डालकर इसे हम मिला देंगे। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। देखिए कितना अच्छा हमारा chana daal Tadka बनकर रेडी हो गया है। आप चाहे तो इसे दो घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो देंगे तो भी ये फूल जाएगा, रात भर भिगोने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए सुपर टेस्टी chana daal Tadka बनकर तैयार हो गया है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि मेरा अगला वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you, bye bye. चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में।